तो आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं और वो भी 2024 तक। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है, किस कैटेगरी में चैनल बनाएं? हर नीच में कंपटीशन बहुत है, लेकिन एक बात मैं आपको बताता हूं, यूट्यूब पर गेमर बनना शायद सबसे स्मार्ट मूव हो सकता है। लेकिन आप सोच रहे होंगे, इतने बड़े गेमिंग चैनल्स जैसे टोटल गेमिंग, टेक्नो गेमर्स और डेसी गेमर पहले से ही टॉप पर हैं, तो मुझे कौन देखेगा? ये सवाल सही है और इसका जवाब सिंपल है। अपने आप से पूछो, क्या अगली जनरेशन के गेमिंग यूट्यूबर्स आना बंद हो जाएंगे? क्या नए क्रिएटर्स सक्सेसफुल नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। नए गेमिंग क्रिएटर्स आते रहेंगे और सफल भी होंगे। और गेस what, वो आप हो सकते हैं। वाई गेमिंग? देखिए, गेमिंग एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिसमें अपॉर्चुनिटीज की कोई कमी नहीं है। हाँ, कंपटीशन है, लेकिन गेमिंग की दुनिया इतनी बड़ी है कि इसमें सबके लिए जगह है। 2024 में गेमिंग इंडस्ट्री अकेले 221 अरब डॉलर का रेवेन्यू जनरेट करेगी। ये म्यूजिक, फिल्म और टेलीविजन इंडस्ट्रीज के कंबाइंड रेवेन्यू से ज्यादा है और 2029 तक ये फिगर 426 अरब डॉलर तक पहुंचने वाली है। अब कंपेयर करते हैं म्यूजिक इंडस्ट्री से, जो 2024 में सिर्फ 30 अरब डॉलर कमाएगी और 2029 तक 45 अरब डॉलर तक पहुंच पाएगी। फिल्म इंडस्ट्री 2029 तक 150 अरब डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है, लेकिन गेमिंग अलग लेवल पर है। ये दिखाता है कि गेमिंग में पोटेंशियल बहुत बड़ा है। What games to play? अब आप सोच रहे होंगे, गेमिंग तो ठीक है, लेकिन कौन से गेम्स खेलूं? ये सवाल इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाँ, फ्री फायर और पबजी जैसे गेम्स पहले से सैचुरेटेड हैं। इन गेम्स में स्टैंड आउट करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन चिंता मत कीजिए, मेरे पास आपके लिए कुछ फ्रेश आइडियाज हैं। यहाँ कुछ गेम्स हैं जिनमें बहुत पोटेंशियल है और इंडियन यूट्यूब मार्केट में ये ज्यादा सैचुरेटेड नहीं है। रेड डेड रिडेम्पशन 2, बहुत कम इंडियन यूट्यूबर्स ने इस गेम को एक्सप्लोर किया है, लेकिन इसका डिमांड बहुत ज्यादा है। इसके रियलिस्टिक ग्राफिक्स और डीप स्टोरी लाइन से आप इंगेजिंग कंटेंट बना सकते हैं। साइबरपंक 2077, इसका लॉन्च थोड़ा रफ था, लेकिन इसके हाई क्वालिटी ग्राफिक्स और इमर्सिव वर्ल्ड इसे फ्यूचरिस्ट गेमिंग लवर्स के लिए परफेक्ट चॉइस बनाते हैं। द विचर 3 वाइल्ड हंट, ये गेम एक मास्टरपीस है जिसमें स्टोरी ड्राइवन कंटेंट और मासिव वर्ल्ड एक्सप्लोरेशन है। आपके प्लेथ्रू और डिस्कशन काफी यूनिक हो सकते हैं। Elden Ring, Horizon Forbidden West, Ghost of Tsushima, Far Cry 6, ये गेम्स एक्सपेंसिव वर्ल्ड्स और एंगेजिंग स्टोरीज वाले हैं और इंडियन गेमिंग सीन में इनका कवरेज इतना नहीं है। इन गेम्स पर फोकस करके आप न सिर्फ स्टैंड आउट करोगे बल्कि उन ऑडियंसेस को भी टारगेट करोगे जो फ्रेश, विजुअली स्टनिंग और स्टोरी ड्रिवन कंटेंट चाहते हैं। Why should people watch you? आप शायद अब भी सोच रहे होंगे, लोग मुझे क्यों देखेंगे जब बड़े चैनल्स पहले से एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन एक बात याद रखें, हर सक्सेसफुल यूट्यूबर ने बॉटम से शुरुआत की थी। आपको बस अपनी यूनिक वॉइस ढूंढनी है। Be yourself.
और वो गेम्स खेलें जो आपको पैशनेट बनाते हैं। अपने गेम प्ले में कुछ यूनिक ट्विस्ट ऐड करें, चाहे वो कमेंट्री हो, एडिटिंग स्टाइल हो या फिर कुछ नया एक्सप्लोर करना हो। अगर आपको ग्राफिक्स और रियलिज्म पसंद है तो उस पर कंटेंट बनाएं। अगर आपको गेम लोर और बैक स्टोरीज में इंटरेस्ट है तो उन्हें डीपली एक्सप्लोर करें। There are so many ways to stand out in gaming. It's all about what you bring to the table. Conclusion and call to action. अब आपको क्लियर हो गया होगा कि गेमिंग मार्केट कितनी बड़ी है और अपॉर्चुनिटीज कितनी है। आपको बस अपनी नीश ढूंढनी है। अगर आप सच में अपना गेमिंग चैनल 2024 में शुरू करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें for more tips on growing your YouTube career. मैं आपको गेमिंग वीडियोस एडिट करना, एंगेजिंग बनाना और ऑडियंस ग्रो करने की बेस्ट स्ट्रैटेजीज सिखाऊंगा। कमेंट्स में बताइए कि आप कौन सा गेम देखना चाहेंगे और मेरे टॉप पांच ट्रेंडिंग गेम्स ऑफ 2024 वाले वीडियो को जरूर चेक करें for even more ideas. The future of gaming on YouTube is bright और इसमें आपके लिए जगह है। चलिए 2024 को आपका साल बनाते हैं।